Uh, Hello everyone. <clears throat> So again we are connected here to discuss about Nifty technical levels. दोस्तों Nifty आज 22,888 पे क्लोजिंग दिया है। अगर आप ध्यान से देखें तो प्रीवियस डे कैंडल का जो क्लोजिंग है ना 22,933 उसके नीचे क्लोजिंग दिया है। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब सिंपली देखिए, तीन दिन से Nifty डाउन क्लोज कर रहा है। बाईस नौ सौ इकसठ, बाईस नौ सौ इकतीस और बाईस हज़ार आठ सौ अट्ठासी पे क्लोजिंग दी है Nifty ने। तो इसका क्या मतलब है? जब क्लोजिंग डे बाय डे नीचे होने लगे तो थोड़ा सा वहाँ पे एक सेलिंग प्रेशर देखा जा सकता है। देखिए, अगर हम बात करें वॉल्यूम्स के बारे में तो Nifty के वॉल्यूम्स अभी इतने अच्छे नहीं हैं। अगर आप देखें यहाँ पे 370 बिलियन कॉन्ट्रैक्ट्स में ट्रेड हुआ, जबकि बाकी डेली कॉन्ट्रैक्ट का जो आप ट्रेड लिमिट देखेंगे, ट्रेड एवरेज देखेंगे, तो वो 260, 220 मिलियन कॉन्ट्रैक्ट्स में ट्रेड हुआ है, राइट। सो हमें क्या चाहिए यहाँ पे सेलिंग के लिए? हमें यहाँ पे दो कंडीशन चाहिए। एक, हमें वॉल्यूम बड़ा चाहिए, इस तरीके का कुछ वॉल्यूम का फिगर आए, 370, 350, 400 बिलियन का वॉल्यूम आए अगर आपको सेलिंग चाहिए। लेकिन वॉल्यूम आने से पहले हमें जो कैंडल है वो जो है वो कम से कम जिसका विक छोटा हो और जिसका साइज़ बड़ा हो, विक छोटा हो जिसका, तो इस तरह की कुछ कैंडल फॉर्म होती हुई हमें चाहिए अगर हमें देखना है कि मार्केट में करेक्शन कब स्टार्ट होगी। तो ये एक बढ़िया साइन है मार्केट में करेक्शन को पहचानने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए, राइट। तो अपने को ये चीज़ चाहिए। अगर अपने को ये चीज़ फॉर्म होती हुई दिखी ना, तो हम लोग कह सकते हैं कि करेक्शन स्टार्ट हो गई है मार्केट में। अभी यहाँ पे कोई बहुत बड़ा साइन यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है। चलिए बात करते हैं ओपन इंटरेस्ट की, उसे भी देख लेते हैं एक बार कि वहाँ पे क्या सीन अभी सिनेरियो चल रहा है। Nifty 22,888 है तो हम बाईस नौ सौ वाली जो आ, कॉल या पुट है उसका एक बार ओपन इंटरेस्ट चेक कर लेते हैं। बाईस नौ सौ एट द मनी, एक लाख छत्तीस हज़ार चार सौ पचास ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड पे, एक लाख सत्तर हज़ार के आसपास पुट साइड पे। तो पुट साइड पे ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा होने का मतलब तो नेचुरली यही है कि बुलिश है मार्केट। लेकिन चलिए बाकी डेटा एनालिसिस कर लेते हैं, इसके ऊपर की तीन चार और नीचे के तीन चार उठा लेते हैं बाईस नौ सौ के। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं बाईस सात सौ के आसपास दो लाख कॉन्ट्रैक्ट जो है वो पुट में, पुट साइड में शॉर्ट है। और अगर हम बात करें कॉल साइड पे तो सत्तावन हज़ार, तो यहाँ पे पता लग रहा है हमें चार गुना जो कॉन्ट्रैक्ट है वो पुट साइड में राइट किए हुए हैं।
तो राइट करने का मतलब क्या हुआ कि मार्केट बुलिश है, नंबर एक। तो बाईस आठ सौ का लेवल अच्छा सपोर्ट लेवल रहेगा Nifty के लिए। बाईस आठ सौ के लेवल पे भी देखिए दो लाख के आसपास के कॉन्ट्रैक्ट है सेलिंग में, पुट सेलिंग में, और कॉल सेलिंग में अगर बात करें तो नब्बे हज़ार, यानी कि टू टाइम्स तो है यहाँ पे अभी भी। तो बाईस आठ सौ का लेवल भी सपोर्टेड लेवल रहेगा Nifty के लिए। एक्स हम बात कर रहे हैं कल तक के लेवल के बारे में। अब बात करते हैं अप साइड पे क्या है। स्ट्राइक प्राइस हायर लेके चलते हैं। हायर स्ट्राइक प्राइस में क्या पिक्चर सामने आती है? दो लाख छियासठ हज़ार कॉन्ट्रैक्ट खड़े हैं पुट साइड पे, तेईस हज़ार वाली पुट में। लेकिन अगर हम देखें कॉल साइड पे तो तीन लाख पैंसठ हज़ार कॉन्ट्रैक्ट खड़े हो चुके हैं। तो यहाँ पे हालांकि ये टू टाइम डेटा नहीं है, टू एक्स नहीं है, ये टू एक्स होता तो बहुत अच्छा रहता है। यहाँ पे दो लाख छियासठ हज़ार है तो यहाँ पे कम से कम होता ना पाँच लाख के आसपास, तो बढ़िया रहता। तो हमें ये पता लग जाता कि Nifty तेईस हज़ार के ऊपर नहीं जाने वाला, बाईस आठ सौ के नीचे नहीं जाने वाला, तो यहीं आसपास क्लोजिंग करवाएगा। तो हम उस हिसाब से अपनी स्ट्रेटजी बना सकते हैं, राइट। तो हम देखते हैं तेईस एक सौ वाला कॉन्ट्रैक्ट। तेईस एक सौ वाले कॉन्ट्रैक्ट में ढाई लाख कॉन्ट्रैक्ट जो है कॉल साइड पे ओपन इंटरेस्ट खड़ा है, और अगर हम देखें डाउन साइड पे तो चौवन हज़ार है पुट साइड पे। तो it means market यहाँ पे बेयरिश है, राइट। तो अगर हम हायर स्ट्राइक रेट पे जा रहे हैं तो हमें पता लग रहा है मार्केट बेयरिश है किस लेवल पे, तेईस हज़ार और तेईस हज़ार एक सौ के लेवल पे, करेक्ट है। तो हमें ये फिगर मिल गया। नीचे बाईस आठ सौ पे थोड़ा सपोर्ट लेवल बाजार में दिखता है और बाईस सात सौ पे ठीक ठाक सपोर्ट लेवल बाजार में दिखाई देता है। नेट टू नेट क्या है, बावन लाख पचास हज़ार आठ सौ सात कॉल साइड पे और पुट साइड पे इकतालीस लाख इक्यावन हज़ार पाँच सौ पैंसठ। इसका मतलब मार्केट बेयरिश है। चलिए, ये हमारा थोड़ा जो बेसिक स्टडी है वो हम एनालिसिस हमने कर लिया Nifty का। तो Nifty जो है वो अभी थोड़ा बेयरिश ट्रेंड में है, राइट। बाईस आठ सौ का लेकिन सपोर्ट रहेगा और तेईस हज़ार के ऊपर Nifty जाना मुश्किल लग रहा है। तो तेईस हज़ार का लाइन कौन सा है, हम यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं ताकि वो हमारे लिए एक रिमार्केबल रहे। चलिए, ये तेईस हज़ार का लेवल है, ये देखिए, राइट। तो अगर बाईस आठ सौ के लेवल की बात करें तो ये आपके बाईस आठ सौ का लेवल है। तो ये आपका जो है सपोर्ट एरिया दिख रहा है अभी। चलिए, यहाँ पे हम लोग टाइप कर देते हैं Nifty बाईस आठ सौ, Nifty support seems at बाईस आठ सौ, राइट। एंड Nifty resistance seems at तेईस हज़ार लेवल। चलिए, ये हमारे लिए एक छोटा सा स्टडी हो गया जो हमें हेल्प करेगा डे में ट्रेडिंग में। तो ये लेवल्स जो हमने यहाँ पे डिफाइन किए हैं, तो यहाँ पे हमें एक प्रोबेबिलिटी रहेगी कि मार्केट तेईस हज़ार से ऊपर जाने की संभावना कम है और नीचे बाईस आठ सौ से आने की संभावना कम है अभी कल के सेशन में। तो चलिए फर्स्ट जोन के लिए हमारी तैयारी हो चुकी है, अब चलते हैं नेक्स्ट लेवल पे। अगर आप कमोडिटीज़ में ट्रेड करते हैं तो बहुत अच्छा ट्रेड आपको मैं बता देता हूँ। देखिए, एक चीज़ मैंने यहाँ पे ऑब्जर्व की आज बड़े ध्यान से कि जिस कैंडल का ये वीक विक जो है वो बहुत ज़्यादा लेंथ होती है तो वो इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कैंडल नहीं होती है। इस तरीके के बाजार, इस तरह की, की सिचुएशंस में बाज़ार गैप अप गैप डाउन ज़्यादा खुलते हैं बाज़ार, राइट। तो यहाँ पे देख सकते हैं क्लोजिंग हुआ, नीचे खुला है ओपन, बट ऊपर जाके क्लोज हो गया। यहाँ देख सकते हैं क्लोजिंग हुआ, नीचे जाके खुला, gap down, gap down gap up opening ज़्यादा होती है इस तरह के सिचुएशंस में। एनीवेज चलिए इसको छोड़ देते हैं, बट मैं ये कहना चाहूँगा इस तरह की कैंडल्स में बहुत ज़्यादा स्ट्रांगनेस होती है। ये वाली कैंडल, ये, ये जो ग्रीन कैंडल है, इनमें बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ होती है। जैसे ये, ये रेड वाला कैंडल आप जो देख पा रहे हैं, ये वाला रेड वाला कैंडल, तो इसमें अच्छी स्ट्रेंथ है। मतलब जिसकी विक बहुत कम है तो वो जिसको आप आ, कई बार भले ही आप बोलते होंगे bullish engulfing, bearish engulfing, right, तो ये वाली कैंडल है। लेकिन जिसका विक ज़्यादा है, अब देखिए, देखिए इस, इस, इस कैंडल में विक है ही नहीं कहीं पे भी, तो बहुत ही शानदार है। और नीचे देखिए यहाँ पे अड़सठ सौ छिहत्तर क्लोजिंग हुआ मार्केट, और अगले दिन देखिए अस्सी नब्बे पॉइंट Crude Oil डाउन गया। लेकिन अब इस कैंडल का फिर से विक बहुत बड़ा आया, राइट, तो यही कैंडल जो है ऊपर से नीचे क्लोज हुई है, लेकिन फिर से रिवर्सल आ गया। एनीवेज, तो मोटे तौर पे कहना यही है कि इस तरह की कैंडल में स्ट्रेंथ नहीं होती, लेकिन इस तरह की कैंडल में स्ट्रेंथ नहीं होती, लेकिन अगर विक आपका बिल्कुल ही छोटा है और कैंडल का साइज़ बड़ा है तो वो बेस्ट रहता है मार्केट में ट्रेंड को आइडेंटिफाई करने में। तो यहाँ पे मैं क्या कहना चाहता हूँ आपको कि ट्रेंड फिर से जो है एक बार आ, मैंने हालांकि दो तीन दिन पहले एक वीडियो डाला था Crude Oil के ऊपर कि ट्रेंड कंफर्म है भाई नीचे की तरफ, तो वो ये वाला टाइम पीरियड था, ये वाला टाइम पीरियड था वो। तो मार्केट नीचे से ही बाउंस बैक कर गया। हम देख सकते हैं यहाँ पे, हालांकि मैंने वीडियो करीबन यहाँ पे डाला था, लेकिन मार्केट जो है वो आपका तिरसठ सौ चौवालीस से ही बाउंस बैक हो गया। तो ये सब संभावनाएं बाज़ार में रहती हैं, नॉट ए बिग डील। तो हम आगे के लिए क्या सीख रहे हैं वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आप कि Crude Oil का जो ट्रेंड है वो अब थोड़ा सा रिवर्सल हो चुका है, राइट, नंबर एक। नंबर दो कि अगर आपको इसमें पोजीशन में पैसा बनाना है तो देखिए ये जो सपोर्ट लेवल है इसको आप ब्रेक होने दीजिए, राइट। ये जो सपोर्ट लेवल मैंने ड्रॉ किया है इसको आप ब्रेक होने दीजिए। ये हम इसको कर देते हैं ब्लू नाउ। तो ये जो सपोर्ट लेवल है इसको ब्रेक होने दीजिए। ब्रेक होने के बाद हमें क्या चाहिए, यहाँ पे कैंडल फॉर्म होती हुई एक पहली कैंडल ग्रीन, फिर उसके बाद रेड कैंडल, और उसी रेड कैंडल में बाइंग ऊपर की तरफ। तो Crude Oil का थोड़ा सा ट्रेंड पॉजिटिव लग रहा है। यूएस मार्केट में भी हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये मेरा लास्ट ड्रॉ किया हुआ चार्ट है जिसमें आप देख सकते हैं कि ट्रेंड जो है वो बिल्कुल डाउन साइड की तरफ लग रहा था, लेकिन ये अब इसको काट रहा है। तो यहाँ पे एक बार में प्रोबेबिलिटी नहीं आएगी, तो हम लोग उसके कंफर्मेशन के लिए वेट करेंगे। तो यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल, फिर उसके बाद रेड कैंडल आए तो उस रेड कैंडल के बॉटम के पास जो है आप बाइंग बना सकते हैं, तो वो बेस्ट रहेगा और कंफर्मेशन मिल जाएगी कि Crude Oil अब ऊपर जाने वाला है। तो Crude Oil के टारगेट्स देखते हैं, ये एक ग्रीन कैंडल को फॉर्म होने का वेट करेंगे तो उसके बाद ही फिर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि Crude Oil में आपके पास क्या अपॉर्चुनिटी है। तो तब तक के लिए आप अपने फंड्स रेडी रखिए। Crude Oil मिनी के अंदर थर्टी फोर्टी थाउजेंड का मार्जिन है, आप उसमें थोड़ा सा रिस्क लेके चल सकते हैं, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है, लेकिन आपको पैसा जो है ठीक ठाक रिटर्न यहाँ पे पाँच दस परसेंट के आसपास मिल सकती है। So this is all about today. Nifty के लेवल्स हमने डिस्कस किए, बाईस आठ सौ तेईस हज़ार का लेवल, एक्सपायरी नज़दीक है तो ज़्यादा जो है बड़ा मोमेंटम एक्सपेक्टेड नहीं है मार्केट में अभी, इसके आसपास ही एक्सपायरी दिखाई दे रही है। Thank you so much, keep learning, keep watching videos and keep sharing.